आज हम लोग सबसे पहले आप लोगों के लिए लेके आए हैं नीट 2020 की आंसर की कोड जीफाइब का पेपर है जो मेरे पास आया था उसको हम लोगों ने सौल किया और ट्राइ किया कि आप लोगों के लिए बनाए जाएं लगबग इस समय नौ साठे नौ बज रहे हैं और आपके लिए सबसे पहले आंसर की हम अविलेबल करा रहे हैं तो चैनल को एक बार सबस्राइब कर लिजिए और होपफुली यू विल गेट दा गोड मार्क तो चलिए स्टार्ट करते हैं वन बाई वन तो यहां पर देखेंगे यह कोड जो है जी फाइफ का फर्स्ट क्वेशन अगर आपन देखें तो थोड़ा सा मैं जूमिन कर ले रहा हूं तो फर्स्ट क्वेशन आंसर इस तू देट इस तू पॉइंट टू मीटर मैं पैरलल में बोलते जा रहा हूं ताकि आप लोगों को दिक्कत ना रहे दांसर विल बी तू पॉइंट टू मीटर The second question, the answer is 1. 3rd question 1, 4th question 2, 5th question 2, 6th question 3, 7th 3, 8, 2 9th question option 2, 10th question 1, 11, 3, 12, 3 13, 2, 14, 4, 15, 2, 16, 1, 17, 2 18th option 4, 19th 1, 21, 22, 3, 21, 3, 22, 1 Now 23 option 4, 24, 4, 25, 1, 26, 4 तो आप लोग इसको खुद से भी देख सकते हैं कि इसमें कैसे मैंने किया हुआ है और डिरेक्ली उसको पॉस करके भी आराम से नोट कर सकते हैं कोई जल्दी नहीं रहेगी मैं इसको थोड़ा स्पीड में बढ़ा देता हूँ आप देख सकते हैं 27 का 4 आंसर है, 28 का 4 है, 29 का 4 है, 30 का 1 है और ये आंसर लगभग लगभग 100% accurate आंसर हम लोगोंने ट्राई किया है बनाने का लेकिन अगर किसी भी question में अगर आपको कोई doubt आ रहा है तो आप जो है इसको नीचे comment box में लिख सकते हैं और अगर आपको इसकी PDF फाइल चाहिए तो comment box में लिखेंगे तो उसका मैं आप लोगों को link दे दूँगा जहां से आप लोग PDF उसकी download कर सकते हैं या आपने टेलिग्राम चैनल का link दे दूँगा Modulus Institute नाम का अपना टेलिग्राम चैनल है वहाँ से भी आप लोग इसको देख सकते हैं 37 1 आराम से नोट करते रहे हैं आप लोग 38 39 40 41 42 43 44 45 46 दो parallel में चल रहे है 45 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 सारे questions कि आपको यहां पर मिलेगा इसका solution भी हम लोग बना रहे हैं वो भी कल तक अपडेट हो जाएगा या हो सकता आध रात में ही आप लोगों के पास इन सभी questions के answer भी आ जाए तो चैनल को subscribe कर लेंगे bell notification को प्रेस कर देंगे तो डारेक्ट यह वीडियो सबसे पहले आपको मिलेगी और आप इसको अपने friends में share कर सकते हैं कि यह model ने शुरू दारा सबसे पहले answer की generate की गई है तो अब लर हुआ है नहीं 66 देख सकते हैं second option 67 68 69 70 71 72 73 74 75 76 77 78 79 का 1 80 का 4 81 4 82 1 83 2 84 1 85 2 86 2 87 4 88 3 89 1 90 का 3 इसके बाद अब भी start होता है chemistry यहां तक बाई हो था chemistry में अगर जाएंगे तो 91 से start है तो इसको आप लोग अपने pen paper ले लिजिए अपना booklet जो है question paper booklet और उसमे red color से circle करते जाएगे और बाद में उसको count करके मुझे बताईए comment box में कि आपकी कितने marks आ रहे हैं तो उससे मैं आप लोगों के लिए एक दूसरा वीडियो में आऊँगा कि किस marks पे कौन सा college आपको प्रेडिट कर सकता हूँ मैं किस college का cutoff कहा तक जाएगा वो सारी चीजे मैं यहां पे अपडेट करके आप लोगों को बता सकता हूँ note down करते जाए 102 का 2, 1032, 1042, 1054, 106 का 3, 1074, 8 का 2, 9 का 2, 10 का 4, 11 का 3, 12 का 2, 13 का 2, 14 3, 15 4, 16th 1, 17 3, 18 3, 19 का 3, 20 का 2, 21 का 3, 22 1, 23 2, 24 का 3, 25 4, 26 4, 27 1, 28 का 2 comment box में लिख दीजे तो pdf मिल जाएगी तो आपनों को बहुत आसानी हो जाएगी ऐसे note करने में थोड़ी सी तकलीब भी हो सकती हो सकता है आप लोग प्लस माइनस note कर लें तो आराम से पहुच करके note कर सकते हैं स्क्रेशाट लेकि note कर सकते हैं या comment box में देंगे उस पर भी मैं reply कर लूँगा और कितने marks आ रहे हैं वो बताएंगे तो मैं एक बार rank भी आप लोगों की प्रेडिट करूँगा और वो पिछले 10 साल से मैं प्रेडिट कर रहा हूं कहीं न कहीं वो 90% accurate rank ही आती है 144 1 145 चलते हैं फिजिक्स में 146 3 147 2 148 4 149 का 3 151 151 का 4 152 1 153 4 154 का 4 155 4 156 का 2 157 1 158 1 159 3 तो इसमें क्या है अगर आपका code कोई दूसरा है तो उसके भी आप टैली कर सकते हैं इसलिए मैं आराम से बना रहा हूं कि equation देखके भी आप answer verify कर सकते हैं कि आपके set में कौन सा equation कि sequence में है 163 2 164 2 165 2 166 1 167 3 168 1 169 1 171 171 का भी 1 172 का 2 173 1 174 1 175 का 2 176 का भी 2 177 logic get question है इसका answer 4 है 178 thermal energy निकालने थे उसको option 1 आया हुआ है 179 जो है उसका answer insulator and semiconductor है और 180 का answer है 67 cm तो दोस्तों चैनल को एक बार जरूर से लाइक करिए और इसमें अगर आपको किसी भी question में ऐसा लग रहा है कि इसका answer कुछा लगा सकता है तो वो भी आप मुझे बताएंगे तो उसके लिए भी एक separate आप लोगों को के clarification के लिए एक वीडियो में बना सकता हूँ तो चैनल पर नए है तो एक बार चैनल को जरूर से subscribe कर लीजिए ठीक है और अपने marks को count करके एक बार जरूर हमें बताएंगे कि आपके marks कितने आ रहा है उसके basis पर मैं आपको guide कर सकता हूँ कि आपको कौन सा college कहां पर मिल सकता है और इस बार का cut off कितना जाएगा आप MBBS के लिए eligible रहेंगे कि BMS या BHMS के लिए ठीक है तो वीडियो देखने के लिए आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद आप लोगों के अच्छे माकसा हैं ऐसे सुबकामना हमारी है आपके साथ कि आप अच्छे score करें और अच्छे college में admission ले वीडियो को like कर दीजिए और इसको दोस्तों में share कर जिए चलिए thank you very much all of you कर दो